हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ntpc एवं ग्रुप डी दोनों भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं कि आखिर ये दोनों भर्ती की पूरी प्रक्रिया कब तक कंप्लीट हो पाएगी। यही सवाल रेल मंत्री से लोकसभा में पूछा गया था, जिस पर रेल मंत्री का लिखित जवाब दिया गया है और रेल मंत्री के द्वारा जो जवाब दिए गए हैं वे चौंकाने वाले हैं। तो चलिए आप लोगों को दिखाते हैं कि रेल मंत्री से लोकसभा में कौन-कौन से सवाल पूछे गए हैं और उनका रेल मंत्री के द्वारा क्या जवाब दिया गया है, सारी बात इस वीडियो में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि रेलवे में रिक्त पदों के रिलेटेड सांसद श्री उपेंद्र सिंह रावत एवं सांसद श्री चंदेश्वर प्रसाद के द्वारा लोकसभा में 8/12/2021 को प्रश्न पूछा गया था। तो लोकसभा में ये प्रश्न 8/12/2021 यानी कि 8 दिसंबर को पूछा गया था, लेकिन इन सभी प्रश्नों का जवाब तुरंत नहीं दिया जाता है, कुछ समय बाद इन सभी प्रश्नों का जवाब दिया जाता है, जिस पर रेल मंत्री के द्वारा जवाब दे दिया गया है। तो प्रश्नों की बात करें तो रेल मंत्री से कुल छह प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें कि पहला प्रश्न आप लोग देख सकते हैं कि पहला प्रश्न है, क्या रेलवे ने देश भर में पदों को भरने में देरी के कारण रिक्त पदों को भरने के लिए संबंधित विभागों को राज्य संघ, राज्य क्षेत्र, जोनवार विशेष रूप से उत्तर प्रदेश में कोई निर्देश दिया है? उसके बाद दूसरा प्रश्न है, यदि हाँ तो बेरोजगारों को रोजगार उपलब्ध कराने और देश में बेरोजगारी को रोकने के लिए रेलवे के द्वारा क्या कदम उठाए गए हैं? तीसरा प्रश्न है, क्या लंबे समय से भारी संख्या में रिक्त पदों को भरने में कोई देरी हो रही है और चयनित उम्मीदवारों के परिणाम घोषित करने में भी देरी हो रही है? चौथा प्रश्न है, यदि हाँ तो इन रिक्त पदों को भरने के लिए समय सीमा का ब्यौरा क्या है? यानी कि अभी जो रेलवे में रिक्त पद हैं, वर्तमान में जो भर्ती चल रही है, वर्तमान में आप सभी को पता है कि ntpc एवं ग्रुप डी की भर्ती चल रही है, साथ ही एमआई यानी कि मिनिस्ट्रियल एवं आइसोलेटेड कैटेगरी की भर्ती चल रही है। तो ये भर्ती समय सीमा, इस भर्ती को भरने के लिए समय सीमा क्या है, यानी कि ये भर्ती कब तक कंप्लीट होगी। उसके बाद पांचवा प्रश्न है, इन रिक्त पदों में से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित पदों की संख्या कितनी है और इन पदों को न भरने के क्या कारण है। और छठा प्रश्न है, गत तीन वर्षों में रोजगार के अवसर बढ़ाने के लिए सरकार के द्वारा की गई कार्रवाई का ब्यौरा क्या है। तो आप सभी के रिलेटेड ये दो प्रश्न, तीसरा और चौथा प्रश्न है, जिसमें पूछा गया है कि क्या लंबे समय से भारी संख्या में रेलवे में रिक्त पदों को भरने में कोई देरी हो रही है। उसके बाद यदि हाँ तो इन रिक्त पदों को भरने के लिए समय सीमा का ब्यौरा क्या है। तो रेल मंत्री से यही पूछा गया कि क्या रेलवे में रिक्त पदों को भरने में कोई देरी हो रही है, यदि हाँ तो इन पदों को भरने की समय सीमा क्या है, यानी कि ये पद कब तक भरे जाएंगे। तो इसका जवाब रेल संचार एवं इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी के द्वारा दिया गया है। तो जवाब में आप लोग देख सकते हैं कि क से लेकर च तक के प्रश्नों का जवाब दिया गया है जी नहीं। रिक्तियों का सृजन होना और उनका भरा जाना एक सतत प्रक्रिया है तथा इन्हें परिचालनिक आवश्यकताओं के अनुसार भर्ती एजेंसियों के साथ भारतीय रेल द्वारा मांग पत्रों के प्रस्तुतिकरण के द्वारा भरा जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान रिक्तियां सृजित होती है और इसके पश्चात भरी जाती है। विभिन्न राज्यों द्वारा कोविड 19 से संबंधित प्रतिबंधों और परिणामी लॉकडाउन लगाने के कारण परीक्षा की प्रक्रिया प्रभावित हुई है। देश में कोविड 19 की पहली लहर के कम होने के बाद जब चीज़ें सामान्य हो गई, रेलवे भर्ती बोर्डों ने 15/12/2020 से चरणों में अधिसूचित रिक्तियों के लिए भर्ती प्रक्रिया शुरू कर दी है। तो रेल मंत्री का आप लोग चौंकाने वाला जवाब देख सकते हैं। यहाँ पूछा गया था कि क्या लंबे समय से भारी संख्या में रिक्त पदों को भरने में कोई देरी हो रही है, तो इस पर रेल मंत्री का कहना है कि जी नहीं, कोई देरी नहीं हो रही है। तो इन रिक्त पदों को भरने के लिए समय सीमा का ब्यौरा क्या है, तो इनके बारे में भी रेल मंत्री के द्वारा कोई जवाब नहीं दिया गया है। तो रेल मंत्री ने साफ-साफ यही कहा है कि रेलवे में जो भी रिक्त पद हैं उन्हें भरने में कोई भी देरी नहीं हो रही है। इसका साफ-साफ मतलब आप लोग समझ सकते हैं कि रेल मंत्री का यही कहना है कि ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती में कोई भी देरी नहीं हो रही है, कोविड के कारण ही ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती में देरी हुई है। और ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती कब तक कंप्लीट होगी इसके बारे में रेल मंत्री के द्वारा कोई भी समय सीमा नहीं दिया गया। यानी कि अभी तक रेल मंत्री को यह नहीं पता है कि ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती कब तक कंप्लीट होगी, जबकि भर्ती को तीन साल होने को है और ntpc में सिर्फ एक एग्जाम लिया गया है, वहीं ग्रुप डी में अभी तक एक भी एग्जाम नहीं लिया गया है। तो रेल मंत्री के बयान से आप लोग समझ सकते हैं कि ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती 2024 से पहले कंप्लीट होने का बहुत ही कम चांस है। 2024 से पहले ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती कंप्लीट होने का बहुत ही कम चांस है, क्योंकि अभी तक ntpc में एक एग्जाम लिया गया, ntpc में अभी बहुत प्रक्रिया बाकी है, वहीं ग्रुप डी में अभी तक एक भी एग्जाम नहीं लिया गया है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती 2024 से पहले कंप्लीट होने का बहुत ही कम चांस है। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और अधिक कैंडिडेट को ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती के बारे में रेल मंत्री का क्या कहना है इसके बारे में पता चल सके। तो चलिए ntpc एवं ग्रुप डी भर्ती के रिलेटेड जैसे कि और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।